हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी दोस्तों। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्रॉब्लम नंबर थ्री के बारे में इस DSA sheet की। तो पहली दो प्रॉब्लम के बारे में हम डिस्कशन कर चुके हैं, आज हम बात करेंगे प्रॉब्लम थर्ड, जो कि है find the Kth maximum and minimum element of a array. तो बेसिकली कंसेप्ट जो है इस प्रॉब्लम का वो सेम रहने वाला है। जैसे हम मैक्सिमम एलिमेंट फाइंड आउट करेंगे उसी की तरह से थोड़े चेंजेस कर कर बस मिनिमम एलिमेंट फाइंड आउट हम कर सकते हैं। कंसेप्ट सेम रहेगा, अ, बस थोड़े चेंजेस वो मैं आपको बता दूंगा, चिंता करने की जरूरत नहीं है, वो हम कर देंगे, ठीक है। तो बेसिकली बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है, बहुत अच्छी प्रॉब्लम है, और कुछ मैं आपको दो अप्रोच बताऊंगा इसकी, ठीक है, इसको सॉल्व करने की। तो चलिए फिर वीडियो में शुरू करते हैं। सबसे पहले प्रॉब्लम समझते हैं, प्रॉब्लम है क्या। After then we will go to the approach of the problem, कि कैसे how we are going to approach the problem, कैसे इसके सॉल्यूशन की तरफ हम बढ़ेंगे, क्या क्या स्टेप्स फॉलो हमें करने होंगे, और लास्ट में मैं आपको जावा और सीपीपी सॉल्यूशन देने वाला हूं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, कोई भी पॉइंट मिस मत कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले तो प्रॉब्लम समझते हैं और बाद में इसकी अप्रोच की तरफ बढ़ेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले प्रॉब्लम की अगर हम बात करें तो प्रॉब्लम कुछ इस तरीके से है कि हमें कुछ एलिमेंट गिवन होंगे, ठीक है। अ, तो कुछ एलिमेंट हमें गिवन होंगे। अब उन एलिमेंट्स में लेट्स से कि मेरे पास है three, seven, twenty and let's take eighteen, ठीक है। अब इनमें से मुझे, अगर मैं आपसे बोलूं, जैसे पिछली प्रॉब्लम में हमने बात करी थी कि मैक्सिमम एलिमेंट बताना है मुझे इस एलिमेंट से, इस एरे से, ठीक है। तो इस एरे का अगर मुझे, अ, मैक्सिमम एलिमेंट निकालना है तो उनकी अप्रोच हमने समझ ली थी पिछली वीडियो में कि कैसे हम उसके तरफ बढ़ेंगे, कैसे क्या करना है हमें, वो सब हमने समझ लिए थे, काफी सारी अप्रोच। तो अगर आपने वो वीडियो चेकआउट नहीं करी तो उसको जाकर चेकआउट कर लीजिएगा, क्योंकि काफी सारी अप्रोच के बारे में उसमें डिस्कशन हुआ है, तो कुछ आपको सीखने को मिलेगा, ठीक है। अब ये जो एरे है, अब बेसिकली हमें काम क्या करना है, हमें इसमें Kth, ठीक है, Kth मैक्सिमम या फिर मिनिमम एलिमेंट हमें फाइंड आउट करना है। अब Kth क्या होगा, तो यूजर जो है वो आपको Kth एलिमेंट, लेट्स से कि यूजर बोलता है सेकंड लार्जेस्ट एलिमेंट, यूजर बोलता है थर्ड लार्जेस्ट एलिमेंट, यूजर बोलता है फिफ्थ लार्जेस्ट एलिमेंट, इस तरीके से। अब फिफ्थ लार्जेस्ट तो इसमें पॉसिबल नहीं है क्योंकि एरे का साइज ही कम है। तो मतलब मैं आपको एक जनरली वे में बता रहा हूं कि यूजर के अकॉर्डिंग हमें Kth एलिमेंट फाइंड आउट करना है, Kth लार्जेस्ट, Kth मैक्सिमम और Kth मिनिमम एलिमेंट हमें फाइंड आउट करना है इन द गिवन एरे, ठीक है। अब हमें एक एरे है और उसमें हमें Kth लार्जेस्ट, Kth मैक्सिमम या फिर Kth मिनिमम एलिमेंट फाइंड आउट कर कर प्रिंट कराना है, ठीक है। तो आई होप आपको प्रॉब्लम स्टेटमेंट बिल्कुल क्लियर समझ में आया होगा कि बेसिकली प्रॉब्लम क्या है, ठीक है। तो जब तक प्रॉब्लम समझ में नहीं आती ना, तब तक उसकी सॉल्यूशन की तरफ बढ़ना एक मतलब कोई यूज नहीं है, ठीक है। तो अगर मैं आपको डायरेक्ट सॉल्यूशन बताने लगूं बिना प्रॉब्लम के तो क्लियर नहीं हुआ। तो प्रॉब्लम क्लियर हुई, अब हम बात करते हैं सॉल्यूशन की। तो सॉल्यूशन की अगर हम बात करें तो बेसिकली अप्रोच क्या होगी, so let's take it as approach.
अप्रोच वन तो सबसे पहली अप्रोच करेंगे हम। तो सबसे पहली अप्रोच जो है वो बहुत ही सिंपल मैं आपको, जैसे आपको पता ही होगा, नेव अप्रोच में आपको समझाने वाला हूँ। तो basically what we can do is, अब हमें एक एरे जो गिवन था, जो कि था थ्री, सेवन, ट्वेंटी और एटीन। अब हम क्या करना था, हमें इसका Kth लार्जेस्ट, Kth मैक्सिमम या Kth minimum element find out करना था। तो basically what we can do is, हम इसको सॉर्ट कर लेते हैं, ठीक है, इस एरे को सॉर्ट कर लेते हैं। अब सॉर्ट करने के बाद इस एरे को अगर हम सॉर्ट कर लेंगे तो बेसिकली हमें मिलेगा क्या, तो हमें जो एरे मिलेगा वो कुछ इस तरीके से मिलेगा, थ्री, सेवन, एटीन एंड ट्वेंटी, ठीक है। अब यूजर ने हमसे बोला कि भाई तीसरा लार्जेस्ट एलिमेंट हमें बताओ, तो पहला लार्जेस्ट तो ये एलिमेंट है, दूसरा लार्जेस्ट ये एलिमेंट है, तीसरा लार्जेस्ट ये एलिमेंट है। तो basically what we are doing is, हम के यानी कि एन जो भी इसके लेंथ है एरे की, जो कि यहाँ पर है फोर, और फोर माइनस जो भी Kth वैल्यू है, फोर माइनस के, या जनरलाइज वे में बोलूं तो एन माइनस Kth एलिमेंट को प्रिंट करा देंगे। Simple big O of one operation में आपका आंसर आ जाएगा। सो लेट्स से कि यूजर ने बोला भाई मुझे दूसरा एलिमेंट, दूसरा लार्जेस्ट एलिमेंट दो, तो एन जो कि है four, four minus two is equal to two, तो जीरो, वन और टू, ठीक है। तो टू ये जो एटीन है इसको हम प्रिंट करा दें। अब यूजर बोला मुझे भाई पहला, अम, जो एलिमेंट है वो पहला लार्जेस्ट, सबसे पहला लार्जेस्ट वो देना है, तो एन माइनस वन यानी कि ट्वेंटी, ट्वेंटी हम प्रिंट करा दें, ठीक है। तो आ, बहुत सिंपल अप्रोच थी, कोई इसमें इशू नहीं होगा आई होप। तो जो बेसिकली इसका टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगी वो होगी एन लॉग एन, ठीक है, एन लॉग एन, और जो स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी होगी वो होगी बिग ओ ऑफ वन, क्योंकि हमने कुछ भी काम नहीं करा, कहीं पर भी कोई, अम, दूसरा एरे हमने नहीं लिया है, कोई एक्स्ट्रा स्टोरेज की जरूरत नहीं पड़ी। तो basically time complexity will be big O of n log n और space complexity will be big O of one. अब हम एक बात यहाँ पर इसको जो अप्रोच नंबर टू की हम बात करेंगे, अप्रोच नंबर टू की, तो बेसिकली, अ, एक यहाँ से हम कुछ ऑब्जर्व करना होगा हमें, अ, एज एज यू नो कि अगर हम किसी भी, उम, नॉर्मल अप्रोच को जब ऑप्टिमाइज करने की तरफ बढ़ते हैं तो हमें कुछ चीजें ऑब्जर्व करनी पड़ती हैं कि भाई इसमें क्या चीज ऐसा है जो मेरा टाइम कॉम्प्लेक्सिटी को बढ़ा रहा है, तो मतलब क्या मैं ऐसा करूं जो मेरी जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है वो रिड्यूस हो जाए, ठीक है। तो जो मेरी ये एन लॉग एन आई है, ये क्या मैं ऐसा करूं जो रिड्यूस हो जाए। तो बेसिकली अगर आप देखें कि लेट से एक दोबारा एरे ले लेता हूँ, थोड़ा इस बार बड़ा ले लेता हूँ, ठीक है, ताकि आपको और क्लियर समझ में आए। थ्री फाइव सेवन और वन टू, चलो सिक्स ले लिया और एक एट, ठीक है। अब मुझे इसमें तीसरा लार्जेस्ट एलिमेंट बताना है, ठीक है। अभी मैं सिर्फ लार्जेस्ट की बात कर रहा हूँ, सेम कंसेप्ट आपके जो है वो स्मॉलेस्ट में आएंगे। जैसे मैं यहाँ पे एन माइनस के प्रिंट करा रहा था, तो स्मॉलेस्ट की बात होगी तो सिंपल मैं के कर दूंगा, मतलब पहला स्मॉलेस्ट, तो पहला स्मॉलेस्ट क्या हो गया थ्री, ठीक है, और दूसरा स्मॉलेस्ट क्या हो गया सेवन, तीसरा स्मॉलेस्ट ये, तो बेसिकली के माइनस वन मैं प्रिंट कराता चला जाऊंगा, ठीक है। तो स्मॉलेस्ट और लार्जेस्ट का आप कंसेप्ट मत देखिए, आप बेसिकली जो एक मैं क्या बोला जनरलाइज कंसेप्ट है वो चीज समझिए, उसके बाद हम दोनों पर वो अप्रोच आप लगा सकते हैं, बस इंडेक्सिंग की थोड़ी चेंजेस होंगे, ठीक है। अब बात हम कर रहे थे कि यहाँ पर मुझे तीसरा स्मॉलेस्ट, तीसरा लार्जेस्ट एलिमेंट प्रिंट कराना है। अब तीसरा लार्जेस्ट एलिमेंट जो होगा वो होगा, सबसे बड़ा एलिमेंट क्या है इसमें एट, जो दूसरा लार्जेस्ट एलिमेंट है वो है सेवन, जो तीसरा लार्जेस्ट एलिमेंट है वो है सिक्स। तो basically we have to print six. अगर हम, मैं जो अपने पुरानी अप्रोच की बात करूं तो मैं पूरे एरे को सॉर्ट कर रहा था, तो बेसिकली जो मेरा सॉर्टेड एरे आता वो होता one two three five six seven eight, और मेरा जो तीसरा लार्जेस्ट एलिमेंट था वो मेरे को ये रहा एन माइनस के जो कि होता सिक्स, ठीक है, एन माइनस के जो कि होता सिक्स। अब बेसिकली इसमें ऑब्जर्व करने वाली चीज क्या है तो उसको देखते हैं, क्योंकि हमें जो ऑब्जर्व करना है उसी से हमारी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी रिड्यूस हो जाएगी। अब बेसिकली आप एक चीज नोटिस करें कि अगर मैं इन तीन एलिमेंट्स को, ठीक है, इन तीन एलिमेंट्स को सॉर्ट कर देता किसी तरह से, किसी भी तरह से अगर मैं इन लास्ट के तीन एलिमेंट को सॉर्ट कर देता तो मुझे फर्क नहीं पड़ता कि मेरा ये जो फाइव है वो इधर की जगह, इस जगह की जगह इधर आ जाए, और मेरा टू इधर आ जाए, मेरा थ्री इधर आ जाए और मेरा वन इधर आ जाए। तो लेट से कि मेरा एरे कुछ इस तरीके से है, तब भी मेरा जो लार्जेस्ट एलिमेंट है, थर्ड लार्जेस्ट, वो इधर ही मेरे को मिलेगा। यानी कि मैं जो लास्ट के तीन एलिमेंट है सिर्फ उन्हीं को सॉर्ट कर दूं अगर, ठीक है, उन्हीं को सॉर्ट कर दूं तो मेरा काम चल जाएगा। तो अब मेरा टाइम कॉम्प्लेक्सिटी जो मेरी इनिशियल थी एन लॉग एन, उसको मैंने रिड्यूस कर दिया एन लॉग के में, क्योंकि here I am only what we can say sorting these k element, not the whole n elements, ठीक है। अब मैंने ये यहाँ पर इधर एन क्यों रहने दिया, क्योंकि uh, मेरे को जो एलिमेंट्स हैं वो सारे एलिमेंट को ट्रेवर्स करना जरूरी है। मतलब ऐसा नहीं है कि मैं खाली uh, आपका इन तीन एलिमेंट को ही प्रोसेस करूँगा, क्योंकि मुझे नहीं पता है ना कि वो तीन एलिमेंट कौन से होने वाले हैं जिनको मेरे को काम करना है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, मेरे को प्रोसेस तो सारे एलिमेंट करने पड़ेंगे, बट सॉर्ट मैं सिर्फ उन तीन एलिमेंट को ही करने वाला हूँ, ठीक है। तो मेरी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी एन लॉग के हो जाएगी, ठीक है। तो ये बात हो गई। अब फर्दर मैं इसकी अप्रोच से बढ़ने से पहले आपको एक नोट देना चाहता हूँ। इसको, इसको हम फर्दर जो है वो close to big O of N solution तक ला सकते हैं। एक एल्गोरिथम होती है क्विक सिलेक्ट कर कर, ठीक है, लेकिन वो बहुत कॉम्प्लेक्स एल्गोरिथम है। तो बेसिकली आपके मोस्ट ऑफ द केस में ये जो एल्गोरिथम है, ये जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है वो एक्सेप्टेड होती है, ठीक है। तो अगर आपको ये भी क्विक सिलेक्ट वाली एल्गोरिथम सीखनी है तो कमेंट में मुझे बता देना, मैं उसके लिए एक डिटेल्ड वीडियो बना दूँगा, क्योंकि अगर मैं इसमें समझाने लगा तो बहुत बड़ी वीडियो हो जाएगी, ठीक है। तो थोड़ी कॉम्प्लेक्स है, अगर आप चाहते हैं तो कमेंट में मुझे बता देना, ठीक है। तो चलिए अपनी एन लॉग के वाली एल्गोरिथम की तरफ बात करते हैं सबसे पहले। तो एन लॉग के में हमें क्या करना होगा, तो अब बात हो रही है जब एन लॉग के की, तो बेसिकली एक चीज हमारे दिमाग में आती है कि जब भी Kth, Kth, ठीक है, Kth और स्मॉलेस्ट और Kth लार्जेस्ट, इस तरीके का कुछ क्वेश्चन आपको पूछा जाए तो we have a thing called as heap, ठीक है। क्योंकि heap के जो ऑपरेशंस होते हैं वो लॉग और जो भी heap का साइज है, लेट्स से कि यहाँ पर जो heap का साइज रखेंगे हम के रखेंगे तो लॉग के होंगे, and we have to process n elements, so the time complexity of this algorithm will n log k, ठीक है। तो आई होप आपको ये चीज समझ में आया होगा। तो मतलब हर ऑपरेशन के जो, मतलब अगर हम पुश कर रहे हैं heap में या पुश heap से कुछ ले रहे हैं, लाइक पॉप कर रहे हैं, तो बेसिकली लॉग के जो है वो टाइम लगने वाला है, ठीक है। हर ऑपरेशन का टाइम लॉग के होता है और एन एलिमेंट्स को प्रोसेस करना तो टोटल टाइम जो हो गया वो हो गया एन लॉग के। अब heap का यूज हम इस एल्गोरिदम में, इस सॉर्टिंग में कैसे करने वाले हैं, तो let's take the example of this array, ठीक है। ये हम अपने इसी वाले एरे का एग्जांपल ले लेते हैं। तो three five seven one two six eight, ठीक है, three five seven one two six eight, three five seven one two six और एट। अब लेट्स बिल्ड अ heap. तो ये एक मेरा heap है। बेसिकली आप अगर आप डेटा स्ट्रक्चर में जाएँगे बनाने तो कुछ हीपीफाई कर कर आप बनाते थे, कुछ ऐसा कर कर, ठीक है। तो वो कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर हम नहीं बना रहे हैं अभी, हम बनाएँगे बेसिकली ये आप मान लीजिए ये मेरा एक heap है, इसमें मैं अपनी वैल्यूज को स्टोर करने वाला। अब सबसे पहले मेरी जो वैल्यू आई वो आई थ्री मेरे पास, ठीक है, थ्री आई। अब मैंने क्या करा, मैंने थ्री को heap में डाल दिया, ठीक है, heap में मैंने अपने थ्री को डाल दिया क्योंकि मेरा heap जो है वो खाली है। अब अगली वैल्यू मेरे पास आई फाइव, अब फाइव आई तो मैंने क्या करा, मैंने इसको भी चलो डाल दिया। अब मैं बता दूं कि हम यहाँ पर third largest element find out करने वाले हैं, ठीक है। अब third largest element find out करने वाले हैं तो फाइव को मैं जब डालूंगा तो बेसिकली अब यहाँ पर हम मैक्सिमम एलिमेंट फाइंड आउट करने जा रहे हैं, थर्ड लार्जेस्ट एलिमेंट, ठीक है। अब जब लार्जेस्ट एलिमेंट फाइंड आउट करने जा रहे हैं हम, बेसिकली हमें min heap की जरूरत पड़ेगी, ठीक है, min heap की जरूरत पड़ेगी। बेसिकली आपको ये चीज याद रखनी, वो आपको समझ में आएगी जब हम प्रोसेसिंग करने जा रहे जाएंगे तब आपको समझ में आएगा। एक बात आप अभी याद रख लीजिए कि अगर आप लार्जेस्ट एलिमेंट फाइंड आउट करेंगे तो आपको min heap की जरूरत पड़ेगी, और अगर स्मॉलेस्ट एलिमेंट फाइंड आउट करेंगे तो max heap की जरूरत पड़ेगी, मतलब वाइस वर्सा है। अब क्यों पड़ेगी वो आपको यहाँ पर समझ में आ जाएगा जब हम प्रोसेसिंग कर रहे होंगे, ठीक है। तो min heap की जरूरत पड़ेगी, अगर हम लार्जेस्ट कर रहे हैं तो मिनिमम heap का आपको मतलब होगा कि जो सबसे मिनिमम वैल्यू होती है वो ऊपर टॉप पर होनी चाहिए heap की, ठीक है। तो थ्री और फाइव। अब अगली जो हमारी नोड आई वो आई सेवन, सेवन आई। अब बेसिकली थ्री तो सबसे छोटा है तो मैं इसको नीचे इंसर्ट कर दूं। अब it can be कि सेवन मेरा इधर हो, ठीक है, सेवन मेरा इस वाली पोजीशन पे मैं ही रख सकता हूं, क्योंकि एज मैंने आपको बताया था पिछली बार भी कि ये जो पिछले एलिमेंट है इनका ऑर्डर मैटर नहीं करता मुझे, ठीक है। मुझे मैटर किसका करता है, सिर्फ इन तीन एलिमेंट्स का ऑर्डर, मेरे को इनसे कोई मतलब नहीं है किसी भी ऑर्डर में हो, ठीक है। और वही मेरा मैक्सिमम heap की प्रॉपर्टी होती है कि मतलब ये मिनिमम heap की प्रॉपर्टी, मतलब जो मिनिमम है इन सब में वो टॉप पर रहेगा, बाकी नीचे क्या ऑर्डर है उससे हमें मतलब नहीं है, ठीक है। तो ये बात हो गई। अब अगली नोड मेरी आई, अगली नोड मेरी आई वन। अब वन को मेरे को डालना है तो एज we know कि वन जो है वो सबसे छोटा एलिमेंट है, तो ऑब्वियसली हम इसको रख दें, ठीक है। अब वन को मैंने रख दिया टॉप पर, जो मेरी heap है उसमें मैंने रख दिया। अब basically as I was discussing कि जो ऑपरेशंस होंगे वो लॉग के क्यों होंगे। अब लॉग के के कैसे होंगे? लॉग के के तब होंगे कि जब मेरे heap में सिर्फ और सिर्फ के एलिमेंट्स हों। अब क्यों हों? देखिए, अब अगर मेरे पास कोई एक एलिमेंट आता है जो कि मेरा तीन से छोटा है, ठीक है। अब तीन से छोटा एलिमेंट अगर मेरे पास आता भी है, मेरे पास तीन से छोटा एलिमेंट कोई आता है तो देखो मेरे पास एक तीन से छोटा अगर कोई एलिमेंट आता है तो उससे मुझे मतलब है ही नहीं। क्यों? क्योंकि मेरे पास अभी तक का अगर मैं इस वाली heap में देखूं, ठीक है, अगर मैं इस वाले heap में देखूं, ठीक है, तो ये है। अब मेरे पास लेट्स से कि थ्री से छोटा कोई एलिमेंट आता है तो मुझे उससे मतलब क्यों नहीं है? क्योंकि देखिए अगर मेरे पास पहले ही सेवन और फाइव मतलब थ्री से बड़े दो एलिमेंट ऑलरेडी हैं, तो लेट्स से कि मेरे पास जो थर्ड लार्जेस्ट एलिमेंट है वो थ्री ही है, मतलब एरे में मेरे पास कोई और एलिमेंट बचा ही नहीं है।
तो मुझे वन से मतलब होगा, मतलब थ्री से छोटे एलिमेंट से मुझे कोई मतलब होना चाहिए नहीं, क्योंकि मैंने जैसे आपको बताया कि मुझे सिर्फ बड़े वाले थ्री एलिमेंट से मतलब है, उनसे छोटे जितने भी एलिमेंट है मुझे उनसे मतलब ही नहीं है। तो मैं क्या करूंगा, मैं अपने heap से इस वन को रिमूव कर दूंगा, ठीक है, इस वन को रिमूव कर दूंगा। अब आ, अगली नोड मेरे पास आई टू, तो टू थ्री से बड़ा है तो अभी तक का मिनिमम टू आएगा। अब फिर से मेरा जो heap का साइज है वो थ्री से, मतलब जितने एलिमेंट मुझे रिक्वायर्ड है उससे ज्यादा हो गया, तो मैं फिर से इसको हटा दूंगा, मैं कह दूंगा भाई तू जा, मेरे को तेरी जरूरत नहीं है। अब आ, फिर से आया सिक्स, अब मैंने सिक्स देखा तो सिक्स मेरा जो है वो फाइव और सिक्स सेवन के कहीं बीच में होगा, तो let's take कि जो मेरा सिक्स है वो इधर होगा, ठीक है, ला, लास्ट में डाल देता हूँ कोई, क्योंकि मैंने आपको बताया कि मिनिमम ऊपर होना चाहिए, नीचे से मुझे कोई मतलब नहीं। अब मेरा साइज जो है वो फिर थ्री से ज्यादा हो गया, तो I am gonna remove three, ठीक है, थ्री मेरे को, क्योंकि मेरे पास तीन बड़े एलिमेंट ऑलरेडी हैं तो मुझे उनसे छोटे एलिमेंट की जरूरत नहीं है। अब अगली नोड प्रोसेस होने के लिए आई सिक्स तो हो चुकी है, अब अगली नोड आई एट, अब एट आई तो एट को मैं फिर से कहीं नीचे डाल दूंगा, क्योंकि जो मेरा ये है फाइव वो ऑलरेडी कहीं ना कहीं मेरा टॉप पर जो है वो ये जो मेरा फाइव है वो उसकी मेरे को जरूरत नहीं होगी, तो मैं इसको फाइव को रिमूव करूंगा। अब जैसे ही मैं फाइव को रिमूव करूंगा तो एज we know कि ये अपने आप ऑलरेडी जो है वो ऑटोमेटिकली शिफ्ट हो जाएगा, क्योंकि जब मैं इसका टॉप मांगूंगा कि भाई मेरे को टॉप बता के दो अपने क्यू में, जो सॉरी अपना जो मेरा ये है heap, अब heap के टॉप एलिमेंट कौन सा है, तो जब भी मैं टॉप करूंगा तो ये इसमें से इन तीनों में से जो भी मिनिमम एलिमेंट होगा वो मुझे रिटर्न कर कर दे देगा, ठीक है, इन तीनों में से जो भी मिनिमम एलिमेंट होगा वो मुझे रिटर्न कर कर दे देगा, तो मेरे पास जो आंसर आएगा वो आएगा सिक्स। तो आप इसमें से देख सकते हैं कि largest element is eight, second largest is seven and third largest is six. तो मेरे को आंसर अपना मिल गया, और हमेशा मेरे क्यू में के एलिमेंट्स रहे, तो मेरा जो क्यू के जो सॉरी क्यू बोल रहा हूँ, heap में सारे के एलिमेंट रहे, तो जितने भी इनके ऑपरेशन होंगे वो लॉग के होंगे, और एन नोड पे मैंने ऑपरेशन परफॉर्म करा तो मेरा एन लॉग के जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हो गई। तो I hope आपको ये चीज क्लियरली समझ में आई होगी heap की। अब इसको आप जब प्रोग्रामिंग में करेंगे तो you don't need heap, अगर आप चाहते हैं heap डिजाइन करना पूरा तो कर सकते हैं, max heap, हीपीफाई सारे फंक्शन लगाकर कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। बट उसके लिए हमारे पास एक डेटा स्ट्रक्चर होता है सीपीपी और जावा दोनों में priority queue, ठीक है, ये इनबिल्ट होता है आपके सीपीपी में एसटीएल में होता है और आपके जावा में कलेक्शंस में होता है, ठीक है। तो priority queue कर कर एक डेटा स्ट्रक्चर होता है, तो बेसिकली उसको आपको यूज करना है और डॉट पुश डॉट पॉप ये ऑपरेशन करते हुए कर जाना है, क्योंकि आपको प्रोग्रामिंग से मतलब है, आप कॉन्टेस्ट में बैठेंगे तो आपको किसी एक प्लेसमेंट में बैठेंगे तो आपको सिर्फ टेस्ट केस पास कराने होते हैं। अगर इंटरव्यू में आप बैठे हैं और इंटरव्यूअर आपसे बोल देता है कि भाई heap मेरे को इंप्लीमेंट करके दिखाओ, तो आपको वो भी आना चाहिए, मतलब heap का कंसेप्ट भी आपको आना चाहिए, ठीक है। तो आप वो चाहे तो पढ़ भी सकते हैं, और वैसे मोस्ट ऑफ द केसेस में इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, फिर भी बैकएंड के लिए आप सेफ्टी के लिए पढ़ के जाना, ठीक है। तो ये बात हो गई आपका प्रॉब्लम की। तो इस जल्दी से इसके सॉल्यूशन की तरफ बढ़ते हैं क्योंकि वीडियो काफी लंबी हो गई है। तो जावा और सीपीपी दोनों सॉल्यूशन जल्दी से दिखा देता हूँ ताकि आपकी अंडरस्टैंडिंग थोड़ी और बढ़ जाए, ठीक है। तो let's move on to the Java solution. सबसे पहले जावा सॉल्यूशन की हम बात करें, आ, सबसे पहले तो ये पैकेजेस वगैरह इन आपके हुए हैं, ठीक है। उसके बाद आ, मैंने टेस्ट केसेस लिए हैं, मतलब आप जीएफजी पे जब एग्जीक्यूट करेंगे तो सेम यही चीज है, ठीक है। तो एन इक्वल टू ये सब आपने एलिमेंट्स वगैरह ले लिए, तो मेन हमारा काम ये लॉजिक का है, ठीक है। अब priority queue बनाई हमने। अब कलेक्शन डॉट रिवर्स ऑर्डर इसलिए यूज करा है क्योंकि जो जावा में जो डिफॉल्ट priority queue आपको देती है वो आपकी min heap होती है, but here we need maximum heap क्योंकि हमें Kth स्मॉलेस्ट एलिमेंट वाला ये प्रोग्राम कर रहे हैं। अगर आप Kth लार्जेस्ट करना चाह रहे हैं तो आप इसको रिमूव कर देंगे तो min heap आपकी ऑलरेडी मिल जाएगी, ठीक है। और हमने ईच एंड एवरी एलिमेंट पे प्रोसेस करा, Q dot add array of element, मतलब मैंने डाला, फिर मैंने चेक करा कि अगर वो मेरा जो साइज है वो के से ज्यादा हो रहा है तो मैंने टॉप ऑफ द एलिमेंट को रिमूव करना शुरू कर दिया, जैसे मैं आपको समझा रहा था, ठीक है। तो वही काम हम करते गए, ईच एंड एवरी एलिमेंट को डाला और अगर साइज से बड़ा है तो मैंने उसको पॉप कर दिया, बेसिकली पोल का यूज है पॉप, ठीक है। और इन द लास्ट जब सारे एलिमेंट पॉप हुए तो मैंने उसका जो भी टॉप है पीक एलिमेंट वो प्रिंट करा, ठीक है। तो ये रहा जावा सॉल्यूशन और ये रहा आपका सीपीपी सॉल्यूशन, सेम है। priority queue इसमें भी हमने करी है इंटीजर। अब जावा में जो डिफॉल्ट priority queue होती है वो min heap होती है और जो सीपीपी में होती है वो max heap होती है, ठीक है। तो आपको ये चीज याद रखनी है। तो बेसिकली पुश करा, साइज बढ़ गया, पॉप करा और लास्ट में टॉप को प्रिंट करा। तो आई होप आपको ये दोनों सॉल्यूशन जावा और सीपीपी के समझ में आए होंगे, कंसेप्ट समझ में आएगा, प्रॉब्लम समझ में आई होगी। तो अगर आपको सब कुछ समझ में आ गया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, कमेंट मुझे बताइए अगर आपको इसमें कोई दिक्कत आई हो तो और कुछ आप चाहते हैं तो मैं उसको अलग से वीडियो डिटेल बनाकर क्लियर करने की कोशिश करूंगा। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो अभी तक सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लेना, क्योंकि ये जो शीट है उसकी और प्रॉब्लम्स बहुत सारी 450 प्रॉब्लम्स है, अभी तो सिर्फ तीन ही हुई हैं, तो काफी प्रॉब्लम बची हुई है। तो चलिए फिर मिलते हैं आपसे अगली में, तब तक के लिए गुड बाय।